Hello my dear friends, आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं 11th July से लेकर 18th July तक के Current Affairs और Static GK के क्वेश्चंस। चलिए सबसे पहले देखते हैं इस वीडियो के अंदर हम क्या कवर करने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे इंपॉर्टेंट Current Affairs और कुछ Static GK के क्वेश्चंस जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। Cities, dams, awards and festivals, books, important days देखेंगे लास्ट में। CM, Capitals and Governors एकदम अपडेटेड मिलेंगे आपको। और इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट Static GK के क्वेश्चन जो बार-बार पूछे जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं Current Affairs के साथ। India's first maritime arbitration centre ये बनेगा गांधीनगर गुजरात में। ये गांधीनगर है, इसको सही कर लेना। सो फर्स्ट इंडिया का मैरीटाइम आर्बिट्रेशन सेंटर बनेगा गांधीनगर गुजरात में। The autobiography of Dilip Kumar, इसका नाम था Dilip Kumar the substance and the shadow. इनका घर था पेशावर पाकिस्तान में। Jovenel Moise, he was the president of Haiti who was assassinated. Postpaid mini loan facility ये इशू की है पेटीएम ने। First state to launch its own OTT platform ये बना है Kerala. New director general of All India Radio ये बने हैं N Venudhar Reddy. The Ramayana of Shri Guru Gobind Singh ji ये लिखी है बुक बलजीत कौर तुलसी ने। UN Commonwealth points of light award 2021 ये मिला है सैयद ओस्मान अजहर को। पीएम ऑफ स्वीडन ये बने हैं Stefan Lofven. First Indian golfer to qualify for Tokyo Olympics ये बनी है Aditi Ashok. The pregnancy Bible ये बुक लिखी है करीना कपूर ने। Chairman of National Green Tribunal ये बने हैं Adarsh Kumar Goyal. New interim CEO of International Cricket Council ये बने हैं Geoff Allardice. Population Control Stabilisation and Welfare Bill 2021 ये आया है UP गवर्नमेंट के अंदर। UP गवर्नमेंट लेकर आई है इस बिल को, योगी आदित्यनाथ जो वहाँ के CM है वो लेकर आए हैं। आनंदीबेन पटेल कौन है वहाँ की? Governor, very very important. Airline of the year award ये मिला है कोरियन एयरलाइन को। जी ट्वेंटी हेड फॉर 2021 ये बना है Italy. Indian jury for the Tokyo Olympics ये बने हैं पवन सिंह, ये फर्स्ट टाइम बने हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। कोपा अमेरिका 2021 इसको जीत लिया है अर्जेंटीना ने और होस्ट किया था इसको ब्राजील ने। ब्राजील की कैपिटल है Brazil. Resident grievance officer by Twitter ये अपॉइंट किए गए हैं Vinay Prakash, very very important, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। सर्बिया ओपन चेस चैंपियनशिप इसका विनर है Nihal Sarin. First private liquefied natural gas LNG plant ये बनेगा नागपुर के अंदर, नागपुर है महाराष्ट्र के अंदर। पीएम ऑफ इथोपिया ये बने हैं आबे अहमद, इनको नोबेल पीस प्राइज भी मिला था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये अगेन, अ, पीएम ऑफ इथोपिया बन गए हैं। 2021 विमेल्डन विमेन सिंगल्स ये जीत लिया है असिलेग बार्टी ने। 2021 विमेल्डन मेंस सिंगल्स ये जीत लिया है नोवाक जोकोविच ने। नोवाक जोकोविच ने इस बार सारे के सारे जीत लिए हैं, चाहे वो ऑस्ट्रेलियन ओपन हो, फ्रेंच ओपन हो, विमेल्डन हो, सारे के सारे इन्होंने जीत लिए हैं। ये new finance minister of Sri Lanka ये बने हैं Basil Rajapaksa.
तीनों ब्रदर्स बन गए हैं, एक प्रेसिडेंट, एक पीएम और एक finance minister. India's first cryptogamic garden ये खुलेगा देहरादून के अंदर, देहरादून कैपिटल है उत्तराखंड की। ढींग पटकई National Park ये है असम के अंदर। कोपिली हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट ये असम के अंदर बन रहा है। First female finance minister of Assam ये है अजंता नियोग, वहां पर अभी अभी नए CM इलेक्ट हुए हैं, उनका नाम है Himanta Biswa Sarma. Poba reserve forest area ये भी असम के अंदर है। द्विजिंग फेस्टिवल ये भी हम असम, असम के अंदर सेलिब्रेट करते हैं। First European championship golden boot at Euro 2020 ये मिला है क्रिस्टियानो रोनाल्डो को, ये अर्जेंटीना के प्लेयर हैं। खेलो इंडिया 2022 ये होगा हरियाणा के अंदर, हरियाणा में पंचकुला के अंदर। विंबलडन जूनियर मेंस टाइटल 2021 ये जीत लिया है समीर बनर्जी ने। World first conjugate corona vaccine ये बनी है सोबरेना 2 और ये बनाई है क्यूबा ने, क्यूबा एक कंट्री है। 10 lakh to Tokyo Olympic participant ये अनाउंस किया है उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने, उत्तर प्रदेश के CM है योगी आदित्यनाथ, उन्होंने ये अनाउंस किया है। पीएम ऑफ नेपाल अब बन गए हैं श्री बहादुर देउबा, पहले थे केपी शर्मा ओली, अब बन गए हैं Sher Bahadur Deuba, very very important, Sher Bahadur Deuba शेर है, right. Bhim UPI has signed a MOU with Bhutan, Bhutan की कैपिटल क्या है? Thimphu. Resident grievance officer for India Vinay Prakash ये बने हैं ट्विटर के रेजिडेंट ग्रीवेंस ऑफिसर, याद रखना इसको फिर से करा रहा हूँ। Only Indian actress among 395 invitees to join Academy of Motion Pictures Arts and Sciences 2021 ये बनी है Vidya Balan. India first dolphin research centre ये बनेगा पटना के अंदर और ये इंडिया का वाटर एनिमल है, इंडिया का नेशनल वाटर एनिमल है डॉल्फिन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और national aquatic animal. First Indian to be जज for the gymnastics competition in Olympic Games ये बने हैं Deepak Cobra. National forensic science university ये बनेगी गांधीनगर में और अमित शाह ने इसको इनोग्रेट किया था। यशपाल शर्मा ये क्रिकेटर थे। The struggle within a memoir of emergency ये बुक लिखी है अशोक चक्रवर्ती ने। विमेन सिंगल्स विमेन 2021 ये जीत लिया है असिलेक बार्टी ने, फिर से बता रहा हूँ। The Ramayana of Shri Guru Gobind Singh ji book ये लिखी है बलजीत कौर तुलसी ने। The fastest batsman to score 14 ODI centuries ये बना है बाबर आजम जो पाकिस्तान का है। India largest solar power plant बनेगा गुजरात के अंदर, इसको एनटीपीसी बनाएगा। Chairman and MD Shri Gurdeep Singh है, किसके हैं ये? एमडी, एनटीपीसी के। Chairman and MD of NTPC हैं Shri Gurdeep Singh. Cheer song for Indian sports personalities for Tokyo Olympics ये है हिंदुस्तानी वे और ये गाया है Ananya Birla and A R Rahman ने और इसको लॉन्च किया था इंडिया के स्पोर्ट्स मिनिस्टर अनुराग ठाकुर ने। ममनून हुसैन ये फॉर्मर प्रेसिडेंट थे पाकिस्तान के। जो भी हमारी नेबरिंग कंट्रीज हैं इनसे रिलेटेड न्यूज़ भी काफ़ी बार पूछी जाती है एग्जाम्स में। बोनालू फोक डांस यह है तेलंगाना का। Name of the photo journalist who was killed in Afghanistan, इनका नाम था दानिश सिद्दीकी और ये रूटर्स कंपनी के लिए काम करते थे, जो न्यूज़ एजेंसी है रूटर्स उसके लिए काम करते थे। International cooperation and convention centre Rudraksh ये वाराणसी में इनोग्रेट किया था मोदी जी ने और ये बनाया गया है जापान की हेल्प से, जापानी कैपिटल है Tokyo. Prasad pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive inaugurated by Narendra Modi in Varanasi. The leader of house in Rajya Sabha ये इलेक्ट कर दिया गया है पीयूष गोयल को, पहले थे थावरचंद गहलोत जो अब बन गए हैं कर्नाटका के Governor.
The first organic state of India ये है सिक्किम, और फर्स्ट ऑर्गेनिक यूनियन टेरिटरी है लक्षद्वीप। फर्स्ट ग्रेन एटीएम इसका नाम रखा गया है अन्नपूर्ति, ये गुरुग्राम के अंदर खुला है हरियाणा में, गुरुग्राम आता है हरियाणा के अंदर। World youth skill day fifteenth July को ऑब्जर्व किया जाता है और इस बार इसका थीम था reimagining youth skills post pandemic. India single largest solar photovoltaic project by NTPC, ये कच्छ गुजरात के अंदर बनेगा, मैं फिर से बता रहा हूं आपको। बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप 2026 इसको इंडिया होस्ट करेगा। After 50 years India has exported apples to United Kingdom, Britain को। बोरिस जॉनसन वहां के प्रेसिडेंट हैं और वहां की होम मिनिस्टर यानी होम सेक्रेटरी हैं प्रीति पटेल, जो इंडियन ओरिजिन की हैं। 100% कोविड फर्स्ट डोज कवरेज, ये लद्दाख बन गया है सब, वहां पर 100% सभी लोगों को फर्स्ट डोज लग चुकी है, ये बना है Ladakh, very very important. Ladakh में टोटल 2 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, काफी बार ये भी पूछ लेते हैं question. Bol Bam Yatra is celebrated in Odisha. International Justice Day is celebrated on seventeenth July. India versus China, ये बुक लिखी है कांति वाजपेयी ने। Azad Pattan hydro electric power project, ये पीओके के अंदर, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर पाकिस्तान एंड चाइना मिलकर बना रहे हैं। The founder of the National Institute of Design, ये हैं गिरा साराभाई। फ्रेंड्स, अब हम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं, इसके अंदर static GK and current affairs दोनों होंगे और एग्जाम में ये बार बार पूछे जाते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इंपॉर्टेंट Awards 2021 के, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए। ई पंचायत अवार्ड 2021 ये मिला है उत्तर प्रदेश को। वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 ये मिला है सुरेश मुकुंद को। Japan highest award Order of Rising Sun, Japan के हाईएस्ट अवार्ड का ये नेम है, ये मिला है श्यामला गणेश को। इंटरनेशनल इनविंसिबल गोल्ड मेडल 2021 ये मिला है रमेश पोखरियाल को, जो हमारे फॉर्मर एजुकेशन मिनिस्टर थे। अब हमारे करंट एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? ये हैं धर्मेंद्र प्रधान, जो उड़ीसा के हैं। आईसीसी हॉल ऑफ फेम 2021 इसमें एंट्री मिली है वीनू माकंड को। Kareem Abdul Jabbar social justice champion award ये मिला है एनबीए को। कलिंगा रत्ना अवार्ड 2021 ये मिला है विश्वभूषण हरिचंदन को। एफआईएच प्रेसिडेंट्स अवार्ड ये मिला है वीके पेंडियन को। जीडी बिरला सम्मान ये मिला है प्रोफेसर सुमन चक्रवर्ती को। Bharat Ratna and Padma awards at state level ये लॉन्च करेगा असम, असम गवर्नमेंट लॉन्च करने वाली है अपने स्टेट लेवल पर Bharat Ratna and Padma awards. Green energy award 2021 ये मिला है IREDA, Indian Renewable Energy Development Agency Limited. Fifteenth Sheikh Zayed book prize 2021 ये इंडियन ओरिजिन की ताहिरा कुतुबुद्दीन को मिला है, very very important Tahira Qutbuddin. Rudolf V Schindler award 2021 ये मिला है डॉक्टर डी नागेश्वर रेड्डी को। इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2021 ये मिला है डेविड डिलोप को और इनकी book at night all blood is black ये फ्रेंच में है, याद रखना ये फ्रेंच ऑथर है। Nelson Mandela world humanitarian award 2021 ये मिला है रुमेना सिन्हा सहगल को। इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड 2021 ये मिला है साजी एनएम को, ये केरला के एक फार्मर हैं। C R A V global energy and environmental leadership award ये मिला है नरेंद्र मोदी जी को। International Federation of Film Archives award 2021 ये मिला है अमिताभ बच्चन को।
A line patch global vision award 2021 ये मिला है गीता मित्तल को। इंटरनेशनल ENI award 2020 ये मिला है CNR राव को। UN land for life award 2021 ये मिला है श्याम सुंदर जियानी को। Sanctuary life time service award 2020 ये मिला है एस टी भास्करन को। नेशनल तानसेन अवार्ड 2020 ये मिला है सतीश व्यास को। कायाकल्प अवार्ड ये मिला है एम्स भुवनेश्वर को। बेस्ट वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर 2021 ये मिला है रॉबर्ट इरविन को। UNESCO world press freedom prize 2021 ये मिला है मारिया रेसा को। सिक्सटी नाइन्थ मिस यूनिवर्स 2020 ये बनी है एंड्रिया मेजा। विटले अवार्ड 2021 ये मिला है नुकलू फॉर्म को। वाइल्ड लाइफ इनोवेटर अवार्ड 2021 ये मिला है डॉक्टर कीर्ति करण को। वर्ल्ड फूड प्राइज 2021 ये मिला है डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह को। दोस्तों अब देखते हैं इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स Awards और यहाँ से क्वेश्चन काफी ज्यादा बार एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। सबसे पहले हम देखेंगे राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो इंडिया का हाईएस्ट स्पोर्ट अवार्ड है। ये 2019 में मिले थे लास्ट टाइम और इसके फर्स्ट रिसिपिएंट थे विश्वनाथ आनंद जो चेस के ग्रैंड मास्टर हैं, जो चेस खेलते हैं। अब हम देखेंगे लेटेस्ट या लास्ट टाइम किन को मिले हैं, उनके बाद अभी तक किसी को नहीं मिले। लास्ट टाइम फाइव प्लेयर्स को मिले थे। फर्स्ट रोहित शर्मा क्रिकेट के लिए, मरियप्पन थंगावेलू ये पैरा एथलीट थे, मनिका बत्रा ये टेबल टेनिस खेलती हैं, विनेश फोगाट ये रेसलिंग करती हैं, रानी रामपाल ये हॉकी की कैप्टन है, ये हॉकी खेलती हैं। अब दोस्तों हम देखेंगे बैडमिंटन के टूर्नामेंट्स जहां से हमेशा एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। 2021 में जितने भी हुए हैं अभी तक वो सभी देखेंगे। सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, इसको हार्ड कोर्ट के अंदर खेला जाता है। ये 109th एडिशन था, इस बार हुआ था मेलबर्न पार्क में। मैन सिंगल्स में नोवाक जोकोविक जीत गए हैं, सर्बिया के हैं ये, और विमेन सिंगल्स में जीती हैं नयोमी ओसाका, जापान की हैं। इस बार सभी में नोवाक जोकोविक ही जीते हैं, very very important. French Open 2021 इसको क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। लोकेशन इस बार थी Stade Roland Garros in Paris. Paris is the capital of France. Man singles में नोवाक जोकोविक जीत गए हैं, ये सर्बिया के प्लेयर हैं, और विमेन सिंगल में जीती हैं बरबोरा क्रेजिकोवा, ये चेक रिपब्लिक की हैं। विमेल्डन इसको ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है और ये ओल्डेस्ट टूर्नामेंट है अमंग ऑल, 1877 से स्टार्ट हो गया था ये। मैन सिंगल्स में अगेन नोवाक जोकोविक जीत गए थे, सर्बिया के प्लेयर हैं, ये ट्वेंटीथ टाइम जीते थे। विमेन सिंगल में जीती थी असलेगी बार्टी, ये ऑस्ट्रेलिया की हैं। तो मैन सिंगल तो आपसे पूछने वाले नहीं है क्योंकि ये काफ़ी ईजी है, आपसे पूछेंगे वीमेन सिंगल, तो सारे के सारे याद कर लेना। ऑस्ट्रेलियन ओपन में जीती हैं नयोमी ओसाका जापान की, फ्रेंच ओपन में जीती हैं बरबोरा क्रेचिजिकोवा, ये चेक रिपब्लिक की हैं, और विमिल्डन में जीती हैं असिलेग बार्टी, ये ऑस्ट्रेलिया की हैं। और यूएस ओपन अभी तक हुआ नहीं है, इसको हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। दोस्तों 2020 FIFA under 17 women's world cup India host करेगा।
अब देखते हैं इंडिया के फ्लैग बेयरर्स जो टोक्यो ओलंपिक्स के लिए हैं। ओपनिंग सेरेमनी में मैरी कॉम जो बॉक्सिंग खेलती हैं और मनप्रीत सिंह जो इंडिया की मेंस हॉकी टीम के कैप्टन हैं, ये इंडिया के फ्लैग को बेयर करेंगे, ये इंडिया के फ्लैग को लेकर जाएंगे ओपनिंग सेरेमनी में। और क्लोजिंग सेरेमनी में बजरंग पूनिया जो एक रेसलर हैं, ये इंडिया के फ्लैग को लेकर जाएंगे क्लोजिंग सेरेमनी में। यूईएफए यूरो 2021 चैंपियनशिप, ये इसका सेकंड एडिशन था, इसको इटली ने जीत लिया है। दोस्तों अब देखते हैं लॉरेंस वर्ल्ड स्पोर्ट्स Awards, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में पूछ लेते हैं। स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है राफेल नडाल को, ये काफी इंपॉर्टेंट है। और sports women of the year का अवार्ड मिला है नयोमी ओसाका को, जो जापान की हैं, यहाँ से पूछते हैं, ये तीनों काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। लाइफ टाइम अचीवमेंट का मिला है बिली जीन किंग को। अब एक बार सारे के सारे देख लेते हैं जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नयोमी ओसाका को मिला है sports women of the year, Rafael Nadal को मिला है sport man of the year, Billie Jean King को मिला है life time achievement, FC Bayern को मिला है टीम ऑफ द ईयर का अवार्ड, पैट्रिक मैहोम्स को मिला है breakthrough of the year award, Max Parrot को मिला है world comeback of the year, kick for more by Kickfire इसको मिला है sport for good award, Mohamed Salah को मिला है sporting inspiration award, Lewis Hamilton को मिला है athlete advocate of the year का अवार्ड। दोस्तों अब देखते हैं important appointments in India 2021। यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन जरूर पूछते हैं, सभी में से पूछते हैं, मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट ही करा रहा हूँ आपको। President of all India chess federation बन गए हैं Sanjay Kapoor, MD of LIC बन गए हैं Siddhartha Mohanty, new revenue secretary under ministry of finance ये बन गए हैं तरुण बजाज, पीएम ऑफ इजराइल बन गए हैं नफ्ताली बेनेट और प्रेसिडेंट ऑफ इजराइल बन गए हैं Isaac Herzog. Chairman of the airport authority of India बन गए हैं संजीव कुमार, सीईओ ऑफ नीति आयोग बन गए हैं Amitabh Kant, grievance officer of Facebook in India बनी है स्फूर्ति प्रिया, यूएन गुडविल एम्बेसडर बन गए हैं नतालिया वोडिनोवा, ये रशिया की हैं। First women president of Tanzania बनी है Samia Suluhu Hassan. Chairman of World Health Organization executive board बन गए हैं doctor Patrick Amoth. First women chief justice of Telangana high court बनी थी Hima Kohli. Vice chief of Indian air force बने हैं Vivek Ram Chaudhari. President of confederation of Indian industry 2021 ये बने हैं TV Narendran. Chairman of NHRC national human right commission ये बने हैं Arun Mishra. Deputy governor of RBI बने हैं T Ravishankar. CEO of Bata India हैं Gunjan Shah. Director of central bureau of investigation है Subodh Kumar Jaiswal. President of FIH federation international de hockey ये है Narendra Batra. Chief of NIA national investigation agency ये हैं कुलदीप सिंह, ये ही सीआरपीएफ के डीजी हैं, director general. CMD of ONGC oil and natural gas corporation ये हैं Subhash Kumar. 48 chief justice of India from Andhra Pradesh Nuthalapati V Ramana. Economic affair secretary बने हैं Ajay Seth. Chief of PESB public enterprises selection board ये है Mallika Srinivasan. Chairman and managing director of SIDBI ये हैं S Ramanan. Small industry development bank of India. PM of Vietnam, Vietnam capital है Hanoi, Pham Minh Chinh.
Chief election commissioner of India बने हैं Sushil Chandra, super important. Director general of World Bank हैं Poonam Gupta. Director general of CRPF हैं Kuldeep Singh. MD and CEO of Central Bank of India हैं Mattam Venkata Rao. Director general of International Solar Alliance जिसका हेडक्वार्टर्स गुरुग्राम हरियाणा में है Ajay Mathur. Director general of NSG National Security Guard M A Ganapathy. Chairman of SCOPE Standing Conference of Public Enterprises ये है Soma Mandal. New chairman of AIBA ये बनी है मैरी कॉम, ऑफकोर्स बॉक्सिंग की। Member of the high level advisory group by World Bank and International Monetary Fund ये है Mohtak Singh Ahluwalia. New director general of Assam Rifle ये है Pradeep Chandra Nair. Head of Intelligence Bureau ये है Arvind Kumar. Director of NSG National Security Guard M A Ganapathy. President of Portugal ये बने हैं Marcelo Rebelo de Sousa. World Bank education adviser बने हैं Ranjit Singh Disale. President of Asian Cricket Council बने हैं Jay Shah. President of International Hockey Federation बने हैं Narendra Batra. Director general of NCC हैं Tarun Kumar. CEO of Ayushman Bharat scheme है R S Sharma. CEO of MHN बने हैं एनडी जैसी, नए बने हैं ये भी। President of Boxing Federation of India Ajay Singh. Chairman of SAIL Steel Authority of India Limited Soma Mandal. Chairman and CEO of Railway Board ये है Sunil Sharma. CMD of FCI Food Corporation of India Atish Chandra. CEO of UIDAI Saurabh Garg. Vice chief of the Naval Staff Ravneet Singh. Chairman of External Auditor Committee GC Murmu. CEO of Axis Bank Amitabh Chaudhry. Special Director of CBI Praveen Sinha. Administrator of NASA Bill Nelson. DG of NADA National Anti Doping Agency Siddharth Longjam. Chief Justice of Allahabad High Court ये बने हैं justice Sanjay Yadav. CMD of SIDBI Small Industries Development Bank S Ramana. Chief Statistician of India ये हैं doctor JP Samant. Chief Information Officer of the US Army ये बने हैं Indian origin Raj Iyer. People's Advocate for the Climate Change Summit COP 2026 ये हैं David Attenborough. Director of Atal Pension Mission ये हैं Chintan Vaishnav. Director of Britannia ये हैं Urjit Patel. Chief of Research and Analysis Wing ये हैं समंत कुमार गोयल, इनका टर्म एक्सटेंड कर दिया है। Chairman of the Central Board of Direct Taxes CBDT ये हैं Pramod Chandra Modi. Principal Director of General of Press Information Bureau ये हैं Jaideep Bhatnagar. President of the International Olympic Committee हैं Thomas Bach. India youngest female pilot ये बनी है Ayesha Aziz. MD of National Asset Reconstruction Company Limited ये हैं पद्मा कुमार माधवन नायर। अब दोस्तों देखते हैं भारत रत्न के बारे में। इससे एक नया क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। इसकी शुरुआत हुई थी 1984 में and it is the highest civilian award of India. इसका डिजाइन देखते हैं। ओवर साइड, ओवर्स मतलब आगे वाली साइड, रिवर्स मतलब पीछे वाली साइड। सो ओवर साइड में है sunburst design with Bharat Ratna written on it, ये लिखा हुआ है भारत रत्ना देवनागरी स्क्रिप्ट में, हिंदी की स्क्रिप्ट को बोलते हैं देवनागरी। रिवर्स साइड में है national emblem with Satyagraha written on it. So ये रिवर्स साइड है, आप देख सकते हो यहाँ पर, और इसकी स्क्रिप्ट है देवनागरी। जो हम हिंदी लिखते हैं वो हम देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखते हैं, याद रखना इसको। अब फर्स्ट अवॉर्डीज देखते हैं। 1954 में मिला था ये फर्स्ट अवॉर्डीज। 1954 में थे फर्स्ट थे सी राजगोपालाचारी, इनको पब्लिक अफेयर्स के लिए मिला था। ये इंडिपेंडेंट इंडिया के फर्स्ट गवर्नर जनरल भी थे। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ये हमारे फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट भी थे, इनको मिला था पब्लिक अफेयर्स की कैटेगरी में। और डॉक्टर सी वी रमन इन्हीं के नाम पर हम नेशनल साइंस डे ऑब्जर्व करते हैं 28 फरवरी को, क्योंकि इन्होंने रमन इफेक्ट को डिस्कवर किया था उस दिन। इनको मिला था साइंस एंड इंजीनियरिंग में। अब देखते हैं नॉन इंडियंस को किस किस को मिला है। मदर टेरेसा ये नेचुरल सिटीजन ऑफ इंडिया थी वैसे तो, इनको 1980 में मिला था नो भारत रत्न और नोबेल पीस प्राइज मिला था इनको 1789 में। खान अब्दुल गफ्फार खान, ये फर्स्ट नॉन इंडियन है, कंप्लीटली नॉन इंडियन, इनको 1987 में मिला था, ये पाकिस्तान के हैं। नेल्सन मंडेला, इनको 1990 मिला था, ये साउथ अफ्रीका के हैं और इनको नोबेल प्राइज मिला था 1993 में। अब देखते हैं लेटेस्ट रिसिपिएंट जिनको अभी जल्दी मिला है 2019 में, उसके बाद तक अभी नहीं मिला। नानाजी देशमुख, इनको सोशल वर्क के लिए मिला है, ये आरएसएस के थे। भूपेन हजारिका, ये असम के थे सिंगर, इनको सिंगिंग के लिए मिला है। और प्रणब मुखर्जी, ये इंडिया के फॉर्मर प्रेसिडेंट थे, इनको भी भारत रत्न मिला है 2019 में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए अब देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। First person to be awarded Bharat Ratna posthumously, ये हैं Lal Bahadur Shastri, former PM of India, जिनकी मृत्यु कर दी गई थी ताशकंद में। The first prime minister of India to receive Bharat Ratna, ये है जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने खुद को ही दे दिया था। The youngest recipient of Bharat Ratna, ये है सचिन तेंदुलकर, इनको 2014 में मिला था और ये यंगेस्ट रिसिपिएंट है, very very important. The oldest receiver of Bharat Ratna, ये है धोंडो केशव कार्वे, ये महाराष्ट्र से थे। अब दोस्तों मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। Bharat Ratna awardees comes at seventh order of presidents, मतलब इंडिया के अंदर जितनी भी हाईएस्ट पोस्ट हैं उन सब में सेवंथ नंबर पर इनका नंबर आता है। सबसे पहले ऑफकोर्स प्रेसिडेंट आते हैं, ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंट्स में सबसे पहले आते हैं प्रेसिडेंट, फिर आते हैं वाइस प्रेसिडेंट, फिर आते हैं प्राइम मिनिस्टर, फिर आते हैं governors of states within the respective states, फिर आते हैं फॉर्मर प्रेसिडेंट्स, फिर आते हैं डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर, उसके बाद आते हैं chief justice of India, speaker of Lok Sabha, और सेवंथ नंबर पर आते हैं cabinet ministers of the union, chief minister of state within their respective state, deputy chairman planning commission के, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स और leaders of opposition in Rajya Sabha and Lok Sabha. और सेवंथ में आते हैं इसके अलावा holders of Bharat Ratna decoration. तो ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस में भारत रत्न के होल्डर्स आते हैं सेवंथ नंबर पर, तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत रत्न इसीलिए इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, very very important, super important. चलिए दोस्तों अब देखते हैं Important Days July मंथ के। फर्स्ट July को हम सेलिब्रेट करते हैं national doctors day, GST day, goods and services tax day. First July को इसके अलावा हम सेलिब्रेट करते हैं national chartered accountants day, CA day, national postal workers day. Second July को हम सेलिब्रेट करते हैं world sports journalist day, world UFO day. Fourth July को हम सेलिब्रेट करते हैं American independence day, Dharmachakra day. Six July को हम सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड जूनोसिस डे। सेवन July को हम सेलिब्रेट करते हैं global forgiveness day, world chocolate day and international day of cooperatives. Ten July को हम सेलिब्रेट करते हैं national fish farmers day. Eleven July को हम सेलिब्रेट करते हैं world population day, very important. Twelfth July को हम सेलिब्रेट करते हैं international Malala day and NABARD foundation day.
फिफ्टींथ July को हम सेलिब्रेट करते हैं world youth skills day. Seventeen July को हम सेलिब्रेट करते हैं world day for international justice. Eighteen July को हम सेलिब्रेट करते हैं नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे और ट्वेंटी July को हम सेलिब्रेट करते हैं world chess day. Twenty third July को हम सेलिब्रेट करते हैं नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे और ट्वेंटी सिक्स July को हम सेलिब्रेट करते हैं कारगिल विजय दिवस। ट्वेंटी सेवन्थ July को हम सेलिब्रेट करते हैं raising day of CRPF, central reserve police force, world की सबसे बड़ी पैरामिलिट्री फोर्स एक तरह से, वैसे टेक्निकली सीएपीएफ। 28 July को हम सेलिब्रेट करते हैं world nature conservation day, world hepatitis day. Twenty ninth को हम सेलिब्रेट करते हैं इंटरनेशनल टाइगर डे और थर्टीथ को हम सेलिब्रेट करते हैं world day against trafficking in persons, international day of friendship और थर्टी फर्स्ट July को हम सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड रेंजर डे। चलिए दोस्तों अब देखते हैं state wise list of CM and governors, क्योंकि अभी अभी अपडेट हुए हैं एट स्टेट्स के Governors, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए जो भी अगस्त से शुरू होने वाले हैं। आंध्र प्रदेश, इसको फाउंड किया गया था फर्स्ट नवंबर 1956 और यहाँ की कैपिटल है अमरावती और यहाँ के गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन और यहाँ के CM हैं Y S Jagan Mohan Reddy. Arunachal Pradesh twenty फरवरी 1987, यहाँ की कैपिटल है ईटानगर और यहाँ के गवर्नर हैं ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा और यहाँ के CM हैं पेमा खांडू। असम 26 जनवरी 1950, यहाँ की कैपिटल है दिसपुर और यहाँ के गवर्नर हैं जगदीश मुखी और यहाँ के CM बने हैं हेमंता बिस्वा शर्मा अभी अभी। बिहार 22 मार्च 1912, यहाँ की कैपिटल है पटना और यहाँ की गवर्नर हैं फागू चौहान और यहाँ के CM हैं नीतीश कुमार। छत्तीसगढ़ नया रायपुर या फिर बिलासपुर, यहाँ की गवर्नर हैं अनुसुईया उइके और यहाँ के CM हैं भूपेश बघेल। गोवा थर्टीथ मई 1987, यहाँ की कैपिटल है पणजी और यहाँ के गवर्नर बन गए हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई और यहाँ के CM हैं प्रमोद सावंत। गुजरात गांधीनगर, यहाँ के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत और यहाँ के CM हैं विजय रूपाणी। हरियाणा फर्स्ट नवंबर 1966, यहाँ की कैपिटल है चंडीगढ़, ये पंजाब की भी कैपिटल है और यहाँ के गवर्नर हैं बंदारू दत्तात्रेय और यहाँ के CM हैं मनोहर लाल खट्टर। हिमाचल प्रदेश, इसको फाउंड किया गया था फिफ्टींथ अप्रैल 1948, यहाँ की कैपिटल है शिमला और यहाँ के गवर्नर बन गए हैं अब राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर और यहाँ के CM हैं जयराम ठाकुर। झारखंड फिफ्टींथ नवंबर 2000, यहाँ की कैपिटल है रांची और यहाँ के गवर्नर बन गए हैं अब रमेश बैस और यहाँ के CM है हेमंत सोरेन। कर्नाटका फर्स्ट नवंबर 1956, यहाँ की कैपिटल है बेंगलुरु और यहाँ के गवर्नर अब बन गए हैं थावरचंद गहलोत और यहाँ के CM है B S Yediyurappa. Kerala first नवंबर 1956, यहाँ की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, यहाँ के गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान और यहाँ के CM हैं पिनरई विजयन। मध्य प्रदेश फर्स्ट नवंबर 1950, यहाँ की कैपिटल है भोपाल, यहाँ के नए गवर्नर बन गए हैं एम सी पटेल और यहाँ के CM हैं शिवराज सिंह चौहान। महाराष्ट्र फर्स्ट मई 1960, यहाँ की कैपिटल है मुंबई और यहाँ के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी और यहाँ के CM हैं उद्धव ठाकरे। मणिपुर ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 1972, यहाँ की कैपिटल है इम्फाल, यहाँ की गवर्नर है नजमा हेपतुल्ला और यहाँ के CM है एन बीरेन सिंह।
मेघालय 21 जनवरी 1972, यहाँ की कैपिटल है शिलोंग, यहाँ के गवर्नर बन गए हैं सत्यपाल मलिक और यहाँ के CM हैं कोनराड संगमा। मिजोरम 20 फरवरी 1987, यहाँ की कैपिटल है आइजोल और यहाँ के गवर्नर हैं हरि बाबू खंबापति और यहाँ के CM हैं जोरमथंगा। नागालैंड 1 दिसंबर 1963, यहाँ की कैपिटल है कोहिमा और यहाँ के गवर्नर हैं आर एन रवि और यहाँ के CM हैं नेफ्यू रियो। ओडिशा 1 अप्रैल 1936, यहाँ की कैपिटल है भुवनेश्वर और यहाँ के गवर्नर है प्रोफेसर गणेशी लाल माथुर और यहाँ के CM है नवीन पटनायक। पंजाब 1 नवंबर 1966, यहाँ की कैपिटल है चंडीगढ़, हरियाणा की भी है और यहाँ के गवर्नर हैं वीपी सिंह बदनौरे और यहाँ के CM है कैप्टन अमरिंदर सिंह। राजस्थान 30 मार्च 1949, यहाँ की कैपिटल है जयपुर और यहाँ के गवर्नर हैं कलराज मिश्रा और यहाँ के CM है अशोक गहलोत। सिक्किम 16 मई 1975, यहाँ की कैपिटल है गैंगटोक और यहाँ के गवर्नर हैं गंगा प्रसाद और यहाँ के CM है प्रेम सिंह तमांग। तमिलनाडु 1 नवंबर 1956, यहाँ की कैपिटल है चेन्नई और यहाँ के गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित और यहाँ के CM है एम के स्टेलिन। तेलंगाना, इसको फाउंड किया गया था 2 जून 2014 और यहाँ की कैपिटल है हैदराबाद और यहाँ की गवर्नर है डॉक्टर तमिलसाई सुंदरराजन और यहाँ के CM है के चंद्रशेखर राव। त्रिपुरा 21 जनवरी 1972, यहाँ की कैपिटल अगरतला और यहाँ के गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण आर्य और यहाँ के CM है विप्लव कुमार देव। उत्तर प्रदेश 24 जनवरी 1950, यहाँ की कैपिटल है लखनऊ और यहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और यहाँ के CM है योगी आदित्यनाथ। उत्तराखंड 9 नवंबर 2000, यहाँ की कैपिटल है देहरादून और यहाँ की गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य और यहाँ के नए CM हैं पुष्कर सिंह धामी। वेस्ट बंगाल 20 जून 1947, यहाँ की कैपिटल है कोलकाता और यहाँ के गवर्नर हैं जगदीप धनखड़ और यहाँ की CM है ममता बनर्जी। चलिए दोस्तों अब देखते हैं यूनियन टेरिटरीज, उनके कैपिटल और लेफ्टिनेंट गवर्नर या फिर एडमिनिस्ट्रेटर के साथ, जहाँ पर CM है वो भी देखेंगे। अंडमान एंड निकोबार, इसको फाउंड किया गया था 1 नवंबर 1956 और यहाँ की कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर और यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं श्री देवेंद्र कुमार जोशी। चंडीगढ़ 1 नवंबर 1966, यहाँ की कैपिटल भी चंडीगढ़ है और यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं Shri VP Singh Badnore. Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu 26 जनवरी 2020, यहाँ की कैपिटल है दमन और यहाँ के गवर्नर हैं श्री प्रफुल्ल पटेल। दिल्ली 1 नवंबर 1956, यहाँ की कैपिटल है न्यू दिल्ली और यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं श्री अनिल बैजल और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल। जम्मू एंड कश्मीर 31 अक्टूबर 2019, यहाँ की कैपिटल श्रीनगर एंड जम्मू है, यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा। लक्षद्वीप 1 नवंबर 1956, यहाँ की कैपिटल है कवरत्ती और यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं श्री प्रफुल्ल पटेल। पुदुचेरी 1 नवंबर 1954, यहाँ की कैपिटल है पुदुचेरी और यहाँ की लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं तमिलिसाई सुंदरराजन और यहाँ के CM हैं एन रंगास्वामी। लद्दाख 31 अक्टूबर 2019, यहाँ की कैपिटल है लेह और यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं Shri Radha Krishna Mathur. That's it for the day friends. अगर आप इसकी PDF फाइल चाहते हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके PDF फाइल ले सकते हैं। Thank you for watching. जय हिंद।